दोस्तों, अगर आपको चेक के माध्यम से पैसे को कैश निकालना है, किस प्रकार से दोस्तों आप चेक के माध्यम से दोस्तों आप कैश पैसे को निकाल सकते हैं। दोस्तों, आपको बैंक में अदर कोई फॉर्म नहीं भरना पड़ेगा, केवल चेक के माध्यम से आप पैसे को निकाल सकते हैं। या दोस्तों किसी को आपको अकाउंट पे चेक चेक देना है तो किस प्रकार से आप किसी के नाम से भी चेक को दे सकते हैं। या दोस्तों आपको किसी को चेक देना है, कैश पैसे को ही निकालना है, तो इस प्रकार से चेक को कैसे फॉर्म को भरा जाएगा, आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों अगर आपको कैश पैसा को आपको निकालना है बैंक से, तो सिंपली दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे आपको डेट को फिल कर लेनी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी है, यहाँ पे आप जैसे सेल्फ लिखेंगे या हिंदी में स्वयं लिख सकते हैं या खुद लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे पैसे को लिखना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों जो भी आपका पैसा हिंदी इंग्लिश में आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको अकाउंट पे चेक देना होगा किसी को, तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे आप देख सकेंगे, इस प्रकार से आपको यहाँ पे ट्रिक कर देना होगा। दो लाइन यहाँ पे खींच देंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपके अकाउंट में ही पैसा जाएगा, आपको कैश पैसा नहीं मिलेगा। अगर दोस्तों यहाँ पे लाइन नहीं खींचते हैं तो यहाँ दोस्तों आप इसको कैश पैसे को आप निकाल सकते हो। सबसे पहले दोस्तों अगर आपको सेल्फ पैसा निकालना है तो सिंपल से दोस्तों इस प्रकार से जो भी डेट होगी यहाँ पे अपनी डेट को इस प्रकार से आप फिल कर लीजिए। जैसे मान लीजिए आज 24 तारीख है, 24 जो भी मंथ होगा इस प्रकार से मंथ फिल कर लेंगे। जो आपका सन लगेगा इस प्रकार से आपको सन लिख लेना है। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि आपको ओवर राइटिंग नहीं करना है, इस प्रकार से आप फिल कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सिंपल से दोस्तों यहाँ पे आपको लिखना होगा। जैसे मान लीजिए आपको स्वयं पैसा निकालना, खुद का पैसा निकालना, तो यहाँ पे दोस्तों आपको हिंदी में हिंदी में लिख सकते हैं या दोस्तों इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से सेल्फ भी सेल्फ लिख सकते हैं। इस प्रकार से आप यहाँ पे इस प्रकार से दोस्तों आपको सिंपल करना है, यहाँ पे सेल्फ लिख लेना है। इस प्रकार से आप सेल्फ लिख सकते हैं। या दोस्तों हिंदी में लिखना चाहते हैं तो दोस्तों इस प्रकार से यहाँ पे इस प्रकार से स्वयं लिख सकते हैं। दोस्तों आपको एक ही लिखना है, चाहे सेल्फ लिखना है या स्वयं लिखना है, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जितना भी पैसा आपको देना होगा यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे वो आपको यहाँ पे अंकों में इस प्रकार से लिख लेना है। तो इस प्रकार से जैसे मुझे पचास हज़ार रुपया देना है तो इस प्रकार से मैं ये पचास हज़ार रुपया लिख लिया, इस प्रकार से यहाँ पे इस प्रकार से कर दिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इंग्लिश में आपको या हिंदी में आपको फिल कर लेना है, यहाँ पे लिख लेना है। जैसे यहाँ पे मैंने लिख देता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इस प्रकार से आप भी इसी प्रकार से आपको ओवर राइटिंग ध्यान रखना है दोस्तों, आपको ओवर राइटिंग नहीं करना है। इस प्रकार से फिफ्टी यहाँ पे थाउजेंड इस प्रकार से आप लिख लेंगे। यहाँ पे इस प्रकार से आपको ओवर राइटिंग नहीं करना है। इस प्रकार से सही तरीके से आपको फॉर्म को अगर चेक को भरना है तो भर के इस प्रकार से थाउजेंड इस प्रकार से लिख के दोस्तों यहाँ पे ओनली लिख देंगे। इस प्रकार से यहाँ पे ओनली लिख के दोस्तों आप इस प्रकार से यहाँ पे आगे इस प्रकार से भी कर सकते हैं चेक पे। यहाँ पे आपको बहुत ही इजी तरीका है दोस्तों, यहाँ पे आप क्रॉस कर देंगे यहाँ पे कि कोई अगर आपके फॉर्म या चेक को आपको कोई लेता है तो अदर कोई कुछ इसमें करेक्शन ना कर सके। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आ जाता है यहाँ पे आपको साइन करने के लिए, तो जो भी आपकी साइन होगी यहाँ से आप इस प्रकार से यहाँ पे साइन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आप चेक नंबर देखना चाहते हैं तो ये आपका चेक नंबर हो जाता है। अब दोस्तों इसमें आपको ध्यान रखना है, या तो सेल्फ लिख सकते हैं या स्वयं हिंदी में लिखना, जो भी आप हिंदी में लिख सकते हैं। मैंने आपको उदाहरण के तौर पे बता दिया है। दोस्तों अगर इसको आप बैंक में ले जाते हैं इस प्रकार से, तो इसको आप भर के यहाँ डायरेक्ट आप पैसे को निकाल सकते हैं। पीछे भी दोस्तों अगर आप चाहें तो एक सिग्नेचर इस प्रकार से पीछे भी इस प्रकार से कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया, अगर आपको कैश पैसा निकालना है तो इस प्रकार से आप कैश पैसे को निकाल सकते हो। अब दोस्तों अगर आपको कोई किसी को पैसा देना है चेक के माध्यम से, तो दोस्तों उसको आपको क्या करना है, सिंपली दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसको सबसे पहले आपको अगर, अगर अकाउंट पे देना चाहते हैं तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे अकाउंट पे के लिए इस प्रकार से आपको यहाँ पे दो लाइन खींच देना होगा। अगर लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे account holder लिख सकते हैं, नहीं तो आप छोड़ भी सकते हैं, कोई यहाँ इशू नहीं है। उसके बाद इसी प्रकार से यहाँ पे डेट लिख लेंगे, जो भी आपकी डेट होगी। उसके बाद जिसके नाम से भी अगर आप चेक देना चाहते हैं यहाँ पे सबसे पहले उनका यहाँ पे आपको नाम लिखना है। जैसे दोस्तों मुझे इस प्रकार से लिख लेते हैं, यहाँ पे जैसे मुझे इनको देना है इस प्रकार से मैंने लिख लिया इनका नाम, जो भी होगा इस प्रकार से उनका नाम सही तरीके से आप फिल कर लेंगे। जितना भी मान लीजिए मुझे यहाँ पे पचास हज़ार इनको देना है तो यहाँ पे मैं सबसे पहले इस प्रकार से यहाँ पे फिल कर लेता हूँ। वही इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे आप कर लेंगे, जो भी डेट होगी यहाँ पे आप डेट को इस प्रकार से फिल कर लेंगे, जो भी आप इस प्रकार से। आपको ध्यान दोस्तों एक बात को हमेशा रखना है कि आपको ओवर राइटिंग नहीं करनी है। ओवर राइटिंग कर देंगे दोस्तों आपका चेक ख़राब हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी होगा हिंदी इंग्लिश में जैसे लिखना चाहते हैं आप लिख सकते हैं। जैसे दोस्तों यहाँ पे आप इस प्रकार से हिंदी में लिखना चाहते हैं तो हिंदी में भी इस प्रकार से पचास हज़ार रुपया अगर मुझे देना है, पचास हज़ार रुपया मात्र इस प्रकार से आप लिख के यहाँ से इस प्रकार से आप क्रॉस भी कर सकते हैं यहाँ पे इस प्रकार से, ताकि कोई फॉर्म या आपका जो भी चेक है किसी को अगर देना है तो कुछ इसमें आप लिख ना सकें। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे सिग्नेचर कर देंगे, जो भी आपकी सिग्नेचर होगी यहाँ पे आप सिग्नेचर कर देंगे। आपको एक पीछे सिग्नेचर कर देना है, एक कर सकते हैं या दो कर सकते हैं दोस्तों इस प्रकार से। उसके बाद दोस्तों इस अगर आपको इस फॉर्म अगर आपको कोई चेक दे देता है, अगर इसको आपको जमा करना है तो किसी भी बैंक में दोस्तों आप जाएंगे तो वहाँ से एक दोस्तों फॉर्म मिलता है। जो दोस्तों आप पैसा जमा करने जाते हैं तो दोस्तों उसी में वही आपको फॉर्म एक लेके उसमें भी आप चेक नंबर होता है, आपको मैं स्क्रीन पे दिखा दूंगा। उस प्रकार से उस फॉर्म को आपको भर लेना है। ये वाला चेक नंबर आपको उसमें आपको फिल कर देना जो भी आपकी डिटेल होगी, बैंक अकाउंट नंबर, आपका नाम जो भी होगा उसमें सही तरीके से आपको फिल करके चेक का ये होता है, चेक में आप इसको स्टेपलर करके आप जो चेक बॉक्स होता है चेक बॉक्स में आराम से उसको डाल देंगे और आपके अकाउंट में जो भी जितना दिन है 102 दिन 3 दिन में आपका प्रोसेस होके अकाउंट में पैसा आ जाता है। तो दोस्तों ये तो हो गया अकाउंट चेक हो गया। अगर अकाउंट से अगर देना चाहते हैं या दोस्तों आप खुद से अगर कैश पैसा निकालना चाहते हैं तो इस माध्यम से आप पैसे को निकाल सकते हैं। तो I hope दोस्तों समझ गए होंगे। मिलते हैं दोस्तों आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। दोस्तों अगर वीडियो मेरी अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।